नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने channel BSA government job news में। तो आज की इस क्लास में हम लोग करंट अफेयर के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग को जा, जानते होंगे कि आने वाले जितने भी एग्जाम है इसमें इस तरीके से क्वेश्चन रहेंगे करंट अफेयर के। तो करंट अफेयर में आपको क्या पढ़ना है, किस तरीके से क्वेश्चन आएंगे, देखिए आपके लिए हमने जो है यहाँ पर वन ईयर की, जी हाँ दोस्तों, एक साल के पूरे करंट अफेयर यानी कि एक जुलाई 2020 से लेकर अब तक के सारे प्रश्नों को कंप्लीट कर रहे थे। आपको पता होगा कि भाई पीटी के एग्जाम डेट आ चुकी है और एनटीपीसी का भी जो है एग्जाम डेट क्लियर हो चुकी है। वहीं आप लोग का एमटीएस जीडी और रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम बहुत जल्दी होगा। तो इन सभी परीक्षाओं में कैसे करंट अफेयर के क्वेश्चन रहेंगे, तो तमाम राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जितनी भी खबरें होती हैं उनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन होते हैं आपके, जो आपके एग्जाम में अक्सर पूछ लिए जाते हैं, वो सारे क्वेश्चन आप लोग के साथ डिस्कस करने वाले हैं। तो जितने भी लोग आज इस क्लास में पहली बार आए हैं, देखिए डेली सुबह मॉर्निंग में आठ बजे क्लास होती है, जिसका पार्ट नंबर आज ये ट्वेंटी नाइन है। इससे पहले हम लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चन को कवर कर लिया है, बहुत सारे जो है क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आप लोगों ने पहले की क्लासेस नहीं देखी हैं तो एक बार देख लीजिएगा। उन सभी क्लासेस को देखने से आप लोगों का क्या होगा, एक साल की जो करंट अफेयर है वो धीरे धीरे आपकी तैयार होती रहेगी और आप इन सभी लोगों के साथ आगे बढ़ पाएंगे। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के क्लास को शुरू करते हैं। जय BSA, जय BSA क्लास, और करते हैं आज की क्लास की शुरुआत। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, आप सभी को बताना है कि किस कंपनी ने भारत में सबसे पहले 5G telecom service launch करने का ऐलान किया। जियो प्लेटफॉर्म, एयरटेल, आइडिया या फिर आपका हो जाएगा हथवे। तो आपका सही जवाब हो जाएगा जियो प्लेटफॉर्म। जी हाँ दोस्तों, आपका राइट आंसर हो जाएगा जियो प्लेटफॉर्म। ये ऐलान रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरपर्सन मुकेश अंबानी जी ने 15 जुलाई की अपनी वर्चुअल एनजीएम वार्षिक आम बैठक में किया है। बताया गया है कि कंपनी जो है अगले पांच साल तक 5G solutions ग्राहकों के लिए ले आएगी। साथ ही रिलायंस ने जियो टीवी प्लस और जियो ग्लास के लिए नए प्रोडक्ट्स लाने की घोषणा की है। आइए जानते हैं दोस्तों क्या है 5G। 5G जो हमारी जो है अगली पीढ़ी की सेलुलर तकनीक है जिसके जरिए हम तेज संचार कर पाएंगे। एक सरकारी पैनल की रिपोर्ट के मुताबिक 5G data की अगर हम बात करेंगे तो 5G के साथ डेटा नेटवर्क की जो स्पीड है ये दो से बीस जीबी पर सेकंड रहेगी। जी हाँ दोस्तों, अगर हम 5G speed की बात करेंगे तो ये दो से बीस जीबी पर सेकंड की उम्मीद लगाई जा रही है। तो वायरलेस चिमकेबर क्वालकॉम के मुताबिक 5G download speed रहेगी 4.5 जीबी पर सेकंड। तो जो आंकड़े बताते हैं यहाँ पर अगर हम बात करेंगे 5G की स्पीड की तो ये 4.5 जीबी पर सेकंड रहेगी। ओके, तो इसका मतलब ये निकल के आ रहा है कि मौजूदा जो है 4G से करीब 20 गुना ज़्यादा तेज होगी इसकी स्पीड। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन इसको लॉन्च कर रहा है, जियो प्लेटफॉर्म। अब बढ़ेंगे आगे, अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एशियाई विकास बैंक ने अपना नया उपाध्यक्ष किसे चुना है?
तो दोस्तों बात करेंगे एडीबी की, एशियन डेवलपमेंट बैंक, और इसके हमारे नए उपाध्यक्ष चुने गए हैं अशोक लवासा जी। तो जिनका भी आंसर आ रहा है अशोक लवासा जी बिल्कुल राइट है। ये हमारे देश के चुनाव आयुक्त हैं और जिनका भी आंसर बी आ रहा है बिल्कुल राइट है। वहीं अगर हम बात करेंगे एडीबी की, हमने कई बार आपके साथ डिस्कस किया है। एडीबी के दोस्तों अध्यक्ष कौन है हमारे? तो एडीबी के जो आप लोग के अध्यक्ष हैं वो आप लोगों के हैं मात्सुगु अस्कावा, ओके ना। तो नोट कर लीजिएगा, एडीबी के अध्यक्ष हैं मात्सुगु अस्कावा। एडीबी का जो मुख्यालय वो कहां पर आपका? मांड लुआंग में है, मांड लुआंग फिलीपींस में है ये आपका। और एडीबी की स्थापना दोस्तों कब हुई थी? एडीबी की स्थापना हुई थी आपकी 19 दिसंबर 1966 को, ठीक है। अब देखिए आपका अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए, देश के किस युवा को लंदन में प्रतिष्ठित ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से नवाजा गया? आपके ऑप्शन है सचिन अवस्थी, सौरव बनर्जी, मोइन तुंग या फिर राशि टंडन। तो आपको बताना है कि देश के किस युवा को लंदन में प्रतिष्ठित ग्लोबल ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से नवाजा गया। तो ये आपके हैं सचिन अवस्थी जी। जी हाँ दोस्तों, नेशनल मीडिया क्लब के अध्यक्ष सचिन 35 देशों में 100 अवार्डियों में से एक है जिन्हें इसके लिए वर्ल्ड लेवल पर चयनित किया गया है। क्या है ये अवार्ड? इस पुरस्कार का उद्देश्य उन प्रसिद्ध लोगों को सम्मानित करना है जो समाज की बेहतरी के लिए अपना योगदान दे रहे हैं। तो ये किसको प्रदान किया गया है? इससे नवाजा गया है आपके सचिन अवस्थी जी को। अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, इसको बताइए, बांग्लादेश में भारत का नया उच्च आयुक्त किसे नियुक्त किया गया? आपके ऑप्शन है रुद्रेंद्र टंडन, विक्रम दुरईस्वामी, रीवा गांगुली, मोहसिन खान। तो बांग्लादेश में भारत के नए उच्च आयुक्त नियुक्त किए गए थे आपके कौन? विक्रम दुरईस्वामी। जी हाँ दोस्तों, विक्रम दुरईस्वामी जहां तक उन्नीस सौ बानवे बैच के हमने आपको बताया था, ये हमारे आईएफएस I mean भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी हैं और विदेश मंत्रालय में तैनात हैं और ढाका में जो है आपकी रीवा गांगुली दास की जगह इन्होंने ली है। तो ऐसे में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Vikram Doraiswamy. Next question please, आप सभी लोग बताइए यहां से, अफगानिस्तान में भारत के जो अगले राजदूत हैं ये कौन बनाए गए हैं? ए, बी, सी या फिर डी। तो अफगानिस्तान की बात करेंगे सबसे पहले अफगानिस्तान की जो मुद्रा है वो अफगानी चलती है, राजधानी है काबुल और वहां के जो राष्ट्रपति हैं अशरफ गनी हैं। ओके, अशरफ गनी जो है वहां के राष्ट्रपति हैं अफगानिस्तान के, और इसका राइट आंसर हो जाएगा रुद्रेंद्र टंडन। ओके ना, तो रुद्रेंद्र टंडन होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के बोर्ड ने सीईओ के रूप में किसे अपॉइंट किया है? A Shashank Manohar, B Saurabh Ganguly, C Hemang Amin, D Manoj Prabhakar. तो अगर आपने चूज किया है हेमांग अमीन, बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, युवा कौशल, विश्व युवा कौशल दिवस आपका कब मनाया जाता है? तो विश्व युवा कौशल दिवस आपका मनाया जाता है 15 जुलाई को। तो जिनका भी आंसर 15 जुलाई आ रहा है बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। सही जवाब हो जाएगा आपका 15 जुलाई। हॉकी लीजेंड गुरबख्श सिंह और पूर्व क्रिकेटर पलाश नंदी को कौन सा आ, ये दिया गया आप लोग का सम्मान देने की घोषणा की गई है? तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सम्मान। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा मोहन बागान रत्न। दोस्तों क्लब ने इस साल 29 जुलाई को होने वाले मोहन बागान दिवस समारोह को कोरोना के कारण नहीं करने का फैसला किया है। तो मोहन बागान एथलेटिक्स क्लब कोलकाता में स्थित एक भारतीय बहुउद्देशीय क्लब है और इस क्लब ने 1911 में इस दिन I F A shield में ईस्ट यॉर्कशायर यॉर्कशायर रेजिमेंट को दो बाई एक से हराया था। ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूं। इसे भारत का राष्ट्रीय क्लब भी कहा जाता है। तो ऐसे में आपका राइट आंसर हो जाएगा मोहन बागान रत्न। दोस्तों अगला सवाल आप लोग के सामने आपको दिया गया है, प्रसिद्ध सिरेमिक कलाकार ज्योत्सना भट्ट का 11 जुलाई को निधन हो गया, वे आपकी किस राज्य से संबंधित थे? तो आपका सही जवाब हो जाएगा A Rajasthan, B Odisha, C Gujarat, D Uttar Pradesh. अगर आपने चूज किया है सी गुजरात, बिल्कुल राइट होगा। तो इस क्वेश्चन का आपका सही जवाब हो जाएगा गुजरात। अगला सवाल आपके सामने है, ब्रह्म वासुदेव का 10 जुलाई को निधन हो गया, वो किस कंपनी के चेयरमैन थे? Tupperware, Hawkins cooker, Tata Motors, Renault. तो आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा हॉकिंस कुकर। हॉकिंस कुकर होगा इसका बिल्कुल राइट आंसर। तो ब्रह्म वासुदेव 10 जुलाई को इनका निधन हो गया था और ये आपके संबंधित हैं हॉकिंस कुकर से। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज, अब आप सभी लोग बताएंगे यहाँ से, the Hindu group publishing private limited के निदेशक मंडल का जो अध्यक्ष है ये किसको नियुक्त किया गया है? The Hindu group public private limited के निदेशक मंडल का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ये है आपके मालिनी पार्थ सारथी। ओके, तो जिनका भी आंसर आ रहा है मालिनी पार्थ सारथी, बिल्कुल राइट है, वेरी गुड क्लास, आपका सही जवाब हो जाएगा मालिनी पार्थ सारथी।
अगला सवाल आपके सामने है, international academy of astronautics IAA ने वॉन कर्मन अवार्ड 2020 के लिए किसे चुना है? Anuradha T K, professor Udupi Ramachandra, doctor K Sivan, doctor K N Rao. तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब हो जाएगा डॉक्टर के शिवान। तो जिन दोस्तों का आंसर आ रहा है सी आ रहा है, बिल्कुल राइट होगा। आपका सही जवाब हो जाएगा डॉक्टर के शिवान होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल perfect answer. Very good class, बहुत बढ़िया, शाबाश। अब देखिए दोस्तों, हमारा अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है। आप सभी लोग यहाँ पर बताइए कि गूगल ने भारत की किस कंपनी में तैंतीस हजार सात सौ सैंतीस करोड़ का निवेश करने का ऐलान किया है? तो हमने अभी इसके विषय में बात करी थी, टीसीएस, जियो प्लेटफॉर्म, एयरटेल या फिर टाटा। तो आपका सही जवाब हो जाएगा जियो प्लेटफॉर्म। जी हाँ दोस्तों, तो जिनका भी आंसर जियो प्लेटफॉर्म आ रहा है बिल्कुल राइट होगा। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। रक्षा मंत्रालय ने सशस्त्र बलों को कितने करोड़ के हथियार खरीद का अधिकार दिया है? आपको बताना है 400 करोड़, 300, 100 या फिर 150 करोड़। तो आपका सही जवाब हो जाएगा 300 करोड़ रुपए। आइए दोस्तों अगला सवाल बताइए, आप सभी लोग ध्यान से पढ़िए। देखिए भाई बाकी लोग कितने रहेगा भाई, क्लास को लाइक करिएगा सभी लोग। अगर आपके दोस्त नहीं आ पा रहे उनके साथ क्लास को शेयर कर दीजिए। ये करंट अफेयर की क्लास आप सभी के आने वाले जितने भी हमारी आगामी परीक्षाएँ हैं उन सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए वीडियो को लाइक करते रहिएगा, क्लास को शेयर कीजिएगा, मिलकर आप सभी लोग जो है सपोर्ट करते रहिए। तो किस देश के प्रधानमंत्री ने अपने हितों के टकराव के चलते 15 जुलाई को अपने पद से इस्तीफा दे दिया था? तो ये थे आपके ट्यूनीशिया के प्रधानमंत्री इलियास फाकफाक। ओके ना, तो ट्यूनीशिया के प्रधानमंत्री थे आपके इलियास फाकफाक। तो इन्होंने जो है ये कचरा निस्तारण कंपनी में इन्होंने शेयर था और उसी कंपनी में करीब करीब एक करोड़ पचास लाख यूरो का सरकारी ठेका भी हासिल हुआ। तो जिनका भी यहाँ से ट्यूनीशिया आ रहा है बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज, अब आप लोग बताइए विश्व इमोजी दिवस। अब देखिए दोस्तों अगर हम बात करेंगे इमोजी दिवस आप लोग का कब मनाया जाता है, फटाफट से दोस्तों यहाँ पर बताएँगे आप लोग का विश्व इमोजी दिवस आप लोग का कब मनाया जाता है, ट्राई कीजिए। 15 जुलाई, 16 जुलाई, 17 जुलाई, 18 जुलाई, एक बस यही की कमी थी तो इसको भी इन लोगों ने छोड़ा नहीं। तो मेरे प्यारे दोस्तों आप सभी लोग बताएँगे कि विश्व इमोजी दिवस आपका मनाया जाता है 17 जुलाई को। तो जिनका भी आंसर आ रहा है 17 जुलाई बिल्कुल राइट है। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया, ध्यान से पढ़ते रहिए, मेहनत आप लोग जो है करते रहिए। इन्हीं इमोजी के कारण खुशी के आँसू, आँखों में दिल के साथ मुस्कुराता हुआ चेहरा, नमस्कार, खुशी या दिल के इमोजी शामिल होते हैं।
अगला सवाल आप लोग के सामने आपको दिया गया है, आ, आप सभी को बताना है स्पोर्ट्स अड्डा ऐप के जो नए ब्रांड एम्बेसडर हैं ये हमारे किसको अपॉइंट किया गया? Shane Watson, Brett Lee, Virat Kohli, Shikhar Dhawan. तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे, स्पोर्ट्स अड्डा ऐप के नए ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किए गए हैं ब्रेट ली। जी हाँ दोस्तों, आपका सही जवाब हो जाएगा ब्रेट ली। आइए दोस्तों अब देखते हैं सबसे पहले कौन बताएगा अगले सवाल का सही जवाब। निम्न में से किस देश में तेज बारिश के बाद अचानक बाढ़ आने से सात लाख से भी ज्यादा लोग डिस्प्लेस्ड यानी कि मूव कर गए, छोड़कर चले गए? तो ये अभी हुआ था, यहाँ पर देखा होगा अपने बीते साल बांग्लादेश में ऐसा हुआ था। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, राजधानी है ढाका और मुद्रा है टका। अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, इसको आप लोग यहाँ पर बताइए कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के लिए विश्व दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के लिए विश्व दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको बता दें सही जवाब होगा आपका ऑप्शन नंबर डी है सत्रह जुलाई, और इसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्याय को बढ़ावा देना है, साथ ही न्यायालय कार्य का समर्थन करना है। अगला सवाल ये रहा आपकी स्क्रीन पर, देखते हैं सबसे पहले आप कौन बताएगा, क्या आप दे पाएंगे इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? आइए जानते हैं। तो केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने डिजिटल शिक्षा के लिए नई गाइडलाइंस शुरू की, उसका क्या नाम है? A digital is must, Pragyata, digital ahead, knowledge is compulsory. तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब हो जाएगा प्रज्ञाता। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही बता रहे हैं आप लोग, तो आपका सही जवाब हो जाएगा प्रज्ञाता होगा। अब देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन काफी अच्छा आपके सामने दिया गया है। दोस्तों केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने किस बीमारी के लिए स्वदेशी वैक्सीन होगा ना इसको मंजूरी प्रदान की है? तो आपका यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आइए मेरे प्यारे दोस्तों, कोविड नाइनटीन, निमोनिया, मलेरिया या फिर आपका इनमें से कोई नहीं। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप लोग के सामने है। तो आपको यहाँ पर दिया ही गया दोस्तों न्यूमोकोकल, ठीक ना। तो न्यूमोकोकल जो आपको दिया गया है ये आपका न्यूमोनिया से ही संबंधित होगा, तो ऐसे में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये होगा आपका न्यूमोनिया हो जाएगा। तो जिनका भी आंसर आ रहा है बिल्कुल राइट है। आपको बता दें कि रेगुलेटरी बोर्ड ने स्पेशल एक्सपर्ट कमेटी यानी कि एसई के साथ मिलकर वैक्सीन के पहले, दूसरे, तीसरे चरण के क्लिनिकल ट्रायल के सामने अपने डेटा की समीक्षा की है। तो ऐसे में इस वैक्सीन को पुणे की firm Serum Institute of India ने बनाया है। ओके, तो आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आप लोग के सामने है। तो आपको क्या दिया गया है? न्यूमोकॉकल पॉलीसैकेराइड कॉन्जुगेट। क्या आपको नाम दिया गया है? कौन सी वैक्सीन है स्वदेशी vaccine? Pneumococcal polysaccharide conjugate, pneumococcal polysaccharide conjugate. तो इसको मंजूरी प्रदान की है जो कि निमोनिया के लिए है।
अगला सवाल आपके सामने आपको दिया गया है, भारत ने विदेश में इमरजेंसी ऑयल रिजर्व बनाने के लिए किस देश के साथ एमओयू साइन किया है? तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आइए बताइए। बिल्कुल आप सही बता पा रहे हैं, अगर आपने चूज किया है ऑप्शन नंबर ए यूएसए, बिल्कुल राइट होगा। वेरी गुड क्लास, पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, ओके ना। और हौसले को रखिए बुलंद। मैं आपसे हमेशा कहता हूँ कि हौसला बिल्कुल बुलंद होना चाहिए, क्योंकि भाई हमेशा की तरह मैं आपसे यही कहूँगा, प्यासे के पास चलकर समुंदर भी आएगा। हौसले को रखो इतना बुलंद, एक एक चीज को पढ़ते चलो, मेहनत करते चलो, हारा वही जो लड़ा नहीं। इसलिए पढ़ते रहिए, BSA ट्रिकी क्लासेस पे ही हर एक चीज़ को समझते रहिए, सीखते रहिए, कैसे आएंगे करंट अफेयर के क्वेश्चन, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, क्या इंपॉर्टेंट क्या अनइम्पॉर्टेंट, एक एक चीज़ को, छोटी से छोटी बात को देखेंगे, हर बात का क्वेश्चन बना देंगे, कुछ भी छोड़ने वाले नहीं है, क्योंकि हम किसी से कम नहीं। पढ़ते रहिए, सोचते रहिए कि आप दुनिया की ऐसी ताकत हो जिस दुनिया में कुछ भी कर सकते हो। एवरीथिंग is possible, आपके लिए नामुमकिन जैसा शब्द बना ही नहीं है। तो बस पढ़े रहिए, पढ़ते रहिए, लड़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जीतने के लिए जुनून होना चाहिए और पढ़ने के लिए दोस्तों सुकून होना चाहिए। तो सुकून के साथ पढ़िए, दिमाग में टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, सब अच्छा होगा। आप बस पढ़ाई कर लीजिए, मेहनत कर लीजिए, बाकी सब BSA पर आप छोड़ दीजिए। तो भारतीय मूल के चंद्रिका प्रसाद संतोखी का किस देश का राष्ट्रपति चुना गया है? सूरीनाम, चिली, सैन मैरिनो या फिर आपका हो जाएगा मालदीव। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब हो जाएगा सूरीनाम होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर। तो जिनका भी आंसर आ रहा है सूरीनाम होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। टाटा समूह के चेयरमैन एन चंद्रशेखरन और लॉकहीड मार्टिन के सीईओ जिम ताइकलेट को यूएसआईबीसी ने कौन सा अवार्ड दिया है? Leadership award, global leadership award, best businessman of the year या पद्म विभूषण। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे 2020 ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड जो है ये इनको प्रदान किया गया है, तो आपका सही जवाब हो जाएगा 2020 ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। पीएम नरेंद्र मोदी ने 17 जुलाई 2020 को संयुक्त राष्ट्र के किस प्रमुख हिस्से को संबोधित किया? महासभा, सुरक्षा परिषद, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल या फिर आपका हो जाएगा सचिवालय। तो अगर हम इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपका सही जवाब हो जाएगा आर्थिक एवं सामाजिक परिषद। जी हाँ दोस्तों, जिन दोस्तों का भी आंसर आ रहा है आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, बिल्कुल राइट होगा। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया।
अगला सवाल आपके सामने है, रोशनी नाडर को किस कंपनी का चेयरपर्सन बनाया गया? रोशनी नाडर को किस कंपनी का चेयरपर्सन बनाया गया? बजाज, वीडियोकॉन, एचसीएल या फिर विप्रो? तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगर आपने चूज किया है तो बिल्कुल राइट होगा। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया कर रहे हैं आप लोग। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन, अमेरिका के बाद किस देश ने चीन की टेलीकॉम कंपनी हुआवे को बैन कर दिया? यूके, पाकिस्तान, फ्रांस या फिर रशिया? तो आपका सही जवाब हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम हो जाएगा। तो जिनका भी आंसर आ रहा है यूके हो गया इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। ये जो आपका कंपनी आ रही है, चाइनीज कंपनी आप लोग की है हुआवेई। तो दोस्तों ये जो कंपनी आप लोग है ना हुआवेई, इसके सीईओ कौन है? सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा, इसके सीईओ आप लोग के कौन है? रेन झेंगफेई, ओके ना। तो इनके सीईओ कौन है आप लोग के? रेन झेंगफेई इसके सीएम और जो है आपके सीईओ हैं। अगर हुआवेई की स्थापना के लेकर बात करेंगे, इसकी स्थापना हुई थी 15 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी को हुई थी। और इसका मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो हुआवेई का जो हेडक्वार्टर है आप लोग का, ये है आप लोग का शेनझेन चीन में है, ओके ना। तो शेनझेन चाइना में आप लोग का इसका हेडक्वार्टर है। इसके बाद बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है, फीफा वर्ल्ड कप 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? जैसा कि आपको पता होगा कि शायद पहले से ही आपको पता होगा, लेकिन पंद्रह जुलाई का दोस्तों ये क्वेश्चन है आपका 2020 का, सॉरी 2020 का है। तो 15 जुलाई को वर्ल्ड कप का शेड्यूल जारी किया गया था। फिलहाल ये जो है आप लोग का बाद में ही होगा। तो जिनका आंसर यहाँ पर आ रहा है कतर, तो बिल्कुल राइट हो जाएगा। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। अगला सवाल आप लोग के सामने आपको क्या दिया गया है, संयुक्त राष्ट्र I mean United nation ने किस देश के आतंकी मुफ्ती नूर वाली महसूद को वैश्विक आतंकवादी घोषित किया गया? तो आइए दोस्तों आप लोग बताइए आपका सही जवाब क्या होगा। मुफ्ती नूर वाली महसूद को वैश्विक I mean global terrorist घोषित किया है। तो ये है आपका पाकिस्तान। जैसा कि आपको पता होगा वह आतंकी संगठन तहरीक ए तालिबान पाकिस्तान टीटीपी का लीडर है। तो जिनका भी आंसर पाकिस्तान आ रहा है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि भारत ने किस देश को 8 मिलियन डॉलर 60 करोड़ रुपए के स्वास्थ्य उपकरण दिए हैं? आपके ऑप्शन है मालदीव, बांग्लादेश, सिंगापुर या फिर आपका हो जाएगा रूस। तो आपका सही जवाब यहाँ पर क्या हो जाएगा? मालदीव हो जाएगा। मालदीव की अगर हम बात करेंगे यहाँ पर प्रेसिडेंट कौन है, तो मालदीव के जो आप लोग के प्रेसिडेंट हैं आप नोट कर लीजिएगा यहाँ पर इब्राहिम मोहम्मद सोलह जी हैं, ठीक है ना। यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, इब्राहिम मोहम्मद सोलह जी है जो है आपके, ये हैं आप लोगों के इब्राहिम के प्रेसिडेंट। इब्रा-, अगर हम बात करेंगे मालदीव की दोस्तों राजधानी क्या है, अगर हम राजधानी की दोस्तों बात करेंगे तो ये आपकी माले है, मालदीव की राजधानी माले है। और यहाँ पर आपकी अगर हम बात करेंगे करेंसी दोस्तों क्या चलती है, करेंसी चलती है यहाँ की मालदीव रुपया, ओके ना। यहाँ पर चलता है आप लोग का मालदीव रुपया चलता है, ठीक है ना। अब देखिए आपका अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने आपको दिया गया है, इसको देखिए। आचार्य श्री पुरुषोत्तम प्रियदास स्वामी जी का निधन 16 जुलाई को कोविड नाइन्टीन की वजह से हो गया। वह किस पीठ के आचार्य थे? तो दोस्तों आइए आपको बता दें, गुजरात का जो मणिनगर है वहां पर श्री स्वामी नारायण संस्थान के ये आध्यात्मिक गुरुजी थे और ये आचार्यों के वंश में पांचवें वारिस थे। ओके, तो जिनका भी आंसर आ रहा है स्वामी नारायण पीठ बिल्कुल राइट होगा। वेरी गुड क्लास, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों आपको क्या दिया गया है। भारत सरकार ने जो अंतर्राष्ट्रीय यात्री उड़ान थी तो इसको कब से शुरू करने निर्णय लिया? आज आपको पता होगा, देखिए कोरोना की वजह से पहले कुछ फ्लाइट्स वगैरह को रद्द कर दिया गया था, तो इसको फिर से शुरू करने का इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। दरअसल आपका आंसर तेईस जुलाई हो जाएगा, तो ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, बस एक नॉलेज के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। अगला सवाल आपके सामने, इसको देखिए, ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने युवा ओलंपिक खेल 2022 को स्थगित कर दिया। अब ये खेल आपका कब होगा बताइए दोस्तों, ये वाला जो खेल होगा आपका कब होगा? तो ये होगा आपका साल 2026 में। तो जैसा कि आपको पता था कि इसका जो आयोजन है 2022 में अफ्रीकी देश सेनेगल की राजधानी डाकर में होना था, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से इंटरनेशनल ओलंपिक काउंसिल ने 4 साल के लिए इसको स्थगित कर दिया है। अब ये जो है 2026 में इसका आयोजन होगा और जो OIC, I mean International Olympic Council जो है उसके अध्यक्ष कौन है आपके? थॉमस बॉक, ओके ना। तो ये मैंने कल भी आप लोग को बताया था, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 2026 होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल right answer. Very good class. तो उम्मीद करता हूं कि आज का सेशन आप लोगों को काफी पसंद आया होगा। तो अगर ये क्लास आपको इंपॉर्टेंट लगी है, हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्लास को शेयर कीजिएगा, ओके ना। और आप लोगों से जैसे कि मैंने कहा था कि भाई आपका करंट अफेयर का पीडीएफ कोर्स लॉन्च हो चुका है, उसका लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन दे देंगे। तो अगर आप करंट अफेयर का पीडीएफ कोर्स अगर आप लोग जो है बाय करना चाहते हैं तो आज ही ज्वाइन कीजिए BSA ट्रिकी क्लासेस ऐप को जो है डाउनलोड कीजिए और वहां पर जुड़िए हमारे साथ, करंट अफेयर का पीडीएफ कोर्स लीजिए, वो भी सिर्फ अभी 99 ऑफर के तहत चल रहा है, फ्लैट 99, उसको आप लोग जरूर परचेस कर लीजिएगा। वहां पर आपको डेली पीडीएफ फाइल मिलती रहेगी और सारी पीडीएफ फाइल जितनी भी क्लास करवाई है वो सारी पीडीएफ फाइल आपको वहां पर अवेलेबल हो जाएंगे। तो इसी के साथ आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार, जय BSA, जय BSA क्लास, और आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।